सबसे पहले में आपको बात करने बाला हूँ dream 11, my team 11 और hala play के बारे में ये तीनों जो है top 3 जो है trending fantasy application है तो इन तीनों की मैं small league जीतने की tricks बताने बाला हूँ लेकिन आपको एक चीज़ जहन में रखना है my dream 11 की जो है winning जो है small league की combination अलग होती है क्योंकि point system जो है तीनों का बिलकुल अलग है तो उसी साब से मैं आपको बताने बाला हूँ तो वीडियो को आखिर तक देखना है और अगर आप आखिर तक देखोगे और वीडियो अच्छा लगे तो like और channel को subscribe तो करोगे वो तो मुझे पता है लेकिन एक important जिस जो आपके फाइदे के लिए है जो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ माइ 11 सर्कल के बाड़े में बहुत ही नहीं अप्लिकेशन है बहुत सारे लोग उने डाउनलोड किया होगा बहुत सारे लोग उने नहीं किया होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है आप जाके डाउनलोड कर लो ठीक है डाउनलोड करने से आपको क्या होगा मैं आपको यहाँ पर एक डेमो देखे बता देता हूँ यहाँ पर अगर आप दादा की टीम को बिट करते हो तो आपको 5 टाइम से यहाँ पर अनिंग मिलती है तो अगर आप 20 रूपीस लगा के खेलते हो और हीट-ऊट जैसे आप अगर खेलते हो और अगर आप से लंका बिस उस्ष तुरीय के टीम में जो है अगर स्वारप गंगुली की टीम को बीट कर देते हो जो एक टीम बनाएगा तो आपको यहाँ पर नॉर्मल टीम में अगर 20 रूपीस लगाते हो हेट वेट खेनने के लिए आपको लगवग लगवगवग थर्टी फाइब रूपीस मिलता है या फिर थर्टी रूपीस मिलता हो तो यह कुछ चीजे थी अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया होगा तो नीचे डिस्क्रिप्सन पर लिंक है जाएए डाउनलोड कर लिजे अप्लिकेशन को डाउनलोड करने के बाद ओटीपी देके वेरिफाइए हो चाहिए उसके बाद कॉंटेस आप खेल सकत लगवक सारे लोग ड्रीम 11 केलते हैं जो यह वीडियो देखेंगे तो आपको पता है ड्रीम 11 ने पॉइंट सिस्टम जो क्योंट चेंज किया पॉइंट सिस्टम जो है चेंज करने से आपको टीम की कॉंबिनेशन जो है अलग बनानी परती है लेकिन अगर आपको जो है अब जो है जो नई जो है कॉंबिनेशन आई है उसमें जो सबसे इंपोर्टन चीज है वो है विकेट कीपार सेक्शन आपको विकेट कीपर में ज जाया तर आपको वाल्डाउंडर तो पहले थीन लेते थे आप चार ले सकते हो maximum तो आप चार वाल्डाउंडर ट्राई करोगे ड्रीम 11 पे लेकिन जो लोग ध्यान में नहीं देते वो है विकेट कीपर और विकेट कीपर में जाया तर जो बरी टीमों की बात करें तो बहुत ही टेक्निकली सॉलिड बैट्समेन है तो विकेट कीपर पर अगर आप ग्रीम 11 पर सही से विकेट कीपर पिक करोगे स्मॉल लीग में तो आप जाया से जाधा मैच जी सकते हो उपर से विकेट कीपर की रोल किसलिए जाद है मैं आपको बताऊँ विकेट कीपर हमेसा आपको कैचिंग पॉइंट देते हैं जो की एक कैच करने के लिए आपको 4 पॉइंट्स मिलते हैं सपोज आप दो विकेट कीपर लेके खेलते हो तो और उसमें लगभग वो लोग तीन तीन करके अगर च्छे भी कैच करते हैं तो आपको 24 पॉइंट जो एक्ष्टा मिल जाते हैं विकेट कीपर से हाला कि यहां पर चारपा कीट की बाद दिया रहता है लेकिन मैच में तो शिरिफ दो ही विकेट कीपिंग करते हैं और अगर दोनों जो एबरेज या फिर अच्छे बल्लबास होते हैं या तीन से लेके 5 में 5 के अंदर आते हैं या फिर नीचे भी आते हैं जो कि जोई बटला 6 पर बैटिंग करते हैं लेकिन बहुत 20 वोट बैटिंग करते हैं ऐसे पिलियर को आपको लेना चाहिए अगर वो सेगेंड बैटेंग करें तब भी क्योंकि स्मॉल लीग में बहुत सारे लोग नीचे के बैट्समेंट को नहीं लेते और वहां पर आप विकेट की पर को ट्राइक करिए विकेट की पर एक बहुत ही अच्छे इंपोर्टेंट चीज रहेंगे साथी साथ अगर वन डे की बात करें तो वन डे में वाल डाउंडर की इंपोर्टेंट उतनी जादे नहीं रहती तो एक आप एक्स्ट्रा वाल डाउंडर की बजे जो है आप ड्रेम 11 पे आप बोलर्स को ले सकते हो कि वो बोलर्स को जो और अलगवग एक विकेट का 12 पॉइंट मिलता है जो कि बहुत ही ज्यादा होता है आप और कंपेर करें एक बल्लेवास से तो उनको जो है लगवग ट्वेंटीFour करना पड़ता है तब उनको जो त्वैंटी आ ट्वेंट मिलता है वहीं पे बोलर्स को जो है वान विकेट लेते ही जो उनको 12 पॉइंट वान डे में मिल जाता है तो यह कुछ चीज है जो आपको सही रखनी चाहिए उसके बाद एक चीज जो है सारी अपलेकेसेंट पर जो है वो लागू होती है चाहिए वो माई टीम 11 या फिर हाला पिले हो तो मैं पर किते हूं आपको जो है इसमाल लिकार आप खेलते हो तो लगभग मिनीमम जो है आपको जो है эксперamel पहले जोए आपको जो अब भी जो आउन डेलाइन जैसे कि मैं सुरू होने से पहले तक ही कि जाईलाइन होता है तो आपको मिनीमम जो है पहले जोए लिग जोई जोईन करनी होती है इसके फाइदे क्या होते हैं मैं आपको एक बार बता देता हूं पहले जैसे कि अगर 24 आवर पहले अगर आप लिग जोईन कर लेते हो तो आपको पहला फाइदा यह होता है आपका ओपोनेंट जोए टॉस के बाद वो टीम वो किसी और काम से बीजी होता है या फिर आप भी आप जोई इडिट करना भी भूल जाते होंगे तो अगर आपको में एक सजेशन देता हूं आपको जोई मोबाइल पर आलम देना होता है लेकिन अगर आप बहुत ही एमर्जेंसी है तो आप जो है आप उसी टाइम पर साह जो है आलम दे सकते हो ड्रीम 11 या फिर फैंटेसी टीम आलम में लिग देजिए उसके बाद कोई भी जो है डेडलाइन से ट्वास के बग का जो है आप जो है आलम सेट कर सकते हो उसी सब से आपको पता भी चल जाएगा या आपके लिए बहुत ही सही ऑफसेन रहेगा ठीक कि अब तो ड्रीम 11 के आपको समझ भी आ गया होगा पहला आपको विकेट की पर सही से लेना है आपको एक एक एक्स्टा और की जगह आप एक्स्टा बोलर को जो है ड्रीम 11 पर ले सकते हो इस्मॉल लीग में अब बात कर दो माइटीम 11 पर माइटीम 11 की जो है मैं वीनिंग आपको दिखा देता हूं एक बार उसके बाद मैं आपको यहां पर आपको बताऊंगा कि मैंने यहां पर माइटीम 11 पर यहां पर कितना विन किया हुआ है यहां पर देख सकते हो यहां पर मैं जितना नहीं चले जाओं आप यहां पर जा सकते हो तो आपको तो आप बिलीब हो गया होगा कि मैंने यहां पर बहुत अच्छा उनकी है तो आप मैं आपको मय 11 माइ तीम 11 की जोए यहां पर एक दो तीन सेक्रिट में आप यहां पर पार एक मिलता है वात जी जीता है यहां पर बहुत जादा इंपोर्टेंट होता है क्याक्तित चैसमें आपको फोर नहीं आपको 6 पॉल्ट मिलता है ठीक है तो विकेट और पहला इंपोर्टेंट रहा है दूसर formerly of EU कलिए जो आपको यहाँ फ्रूहर तिम खिलता है जैसे मैं आपको सपोज वास्टुलिया विसस से लंका की बात करूं तो आपको वास्टुलिया की लगभग लगभग जो फोर में से फाइब में से फोर बोलर्स को पिक करना होता है क्योंकि आपको पता नहीं कौन से बोलर तीन या चार्ट ले लेते हैं सब उस कौन से बोलर अगर तीन विकेट अगर किसी बोलर ने ले लिया है और वो बोलर आपके अगर टीम में नहीं है तो आपका पॉइंट जो है लगभग आप जो है 66 प्लस ऐधिंग 4 है तो 70 जो है आप पीछे रह जाओगे 70 पॉइंट जो है आपको पता है यह बहुत ही ही फूइंट होता है तो आपको बोलर बहुत ही धियान से पीक करना होता है ठीक के बैट्समेन आपको प्रोब्लम के वज़े से आगर पीछे कर सकते हो लेकिन यहां पे बोलर बहुत यहां पर बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट रोल अदा करते हैं क्योंकि अगर आपका क्याप्टेन अगर यहां पर अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो आप बहुत ही कम चांसे हैं कि आप सेगन हाप पर आपने ओपोनेंट को हरा पाऊगे तो आप हमेशा टेकनिकली सॉ कोई अच्छा गार वाल राउंडर है लाइक आप कह सकते हो बेंस्टोक या फिर अंदेर रसल इनको आप क्याप्टेन कर सकते हो क्योंकि यह लोग जो है वीकेट लेंगे तो आपको ज़्यादा वेनिफित रहेगा अगर दो लेते हैं तो आपको आप जो है फॉर्टी फॉ कि यहां प्यापिति टीम बेलेंस रहें तो यह कुछ रहा माया'm की बात आपकर लेते हैं यहां पर हलापिले के बारे में तो हलापिले बहुत सारे और बहुत सुर्लीinea कीजिंग नहीं लिपुसें भूमिंक मैं आपको देंका आप मॊँस से जाके जोइन कर सकते हो आप हल प्रिफर कोड देते हो तो आपको जो है कैस्ट बोनस मिल जाएगा और कैस्ट बोनस से आप जो हंड्रेड पसे न्यूस करके जो है खेल सकते हो आपको पैसे एट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी हला पेलेगी है टूर या फिर स्माल लिग जितने की मैं आपको जो है जो इंपॉर्टेंट चीज़े है वह आपको बता देता हूं important jer यहाऊтом44 एपर चिछाम चीज बोईस केप्टेंट चूज नहीं करना है तो सपोस्ट यहां पर आपको जैसे आप सबसकों लोग इंग्लेंड का मैच है या फिर आउस्टली का मैच रिसेंट है उसमें अगर मैं आपको बात करूं ठीक है तो आप इसमीद को कैप्टेंट बना होगे या फिर मैक्स्वेल को आप ड्रीम 11 या फिर जैसे कि माई माई टीम 11 पर आप इसमीद को कैप्टेंट बना सकते हो लेकिन यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको मैक्स्वेल को यहां पर कैप्टेंट बनाना है क्योंकि मैक्स्वेल जादा हीटिंग करते हैं और लगबग जोए 150 के दिखपन दिया गए जैसे बलेवास को अगर आप यहांपे कैप्टेन करते हो तो आपको यहांपे जाधा पॉइंट मिलते हैं तो सारी के सारी चीज़े में सारी अलग fantasy point का system बिलकुल अलग होता है अगर आपको जिस point system को लेकर अगर आप confident नहीं हो ताप आप मत खेलिए मैं तीनों लगभग application लगभग मैं तीन यार से खेल रहा हूँ हाला कि dream elements बहुत पहले से खेल रहा हूँ और यह तीन है application मैं तीन यार से खेल रहा हूँ तो मेरे जैन में सारी point system बिलकुल सही तरीके से fit हो चुक गए है तो इसलिए मैं आपको यह सारी चीज़ा बता रहा हूँ और भी हला पहले कि एक चीज़ है आप अगर आपको एक चीज में आपको बता देना हूँ तीटि में आप एक चीज़ कर सकता हूँ आप एक्स्ट्रा बैटिंग की जगा एक्स्ट्रा वाल्डाउंडर या फिर एक्स्ट्रा बोलर यहां पर ले सकते हूँ क्योंकि T20 में अगर date over की बात करें तो यहां पर batsman कुछ खास अच्छा perform नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर कोई अच्छा बोलर अगर आपका लिए एक दो विके ले ले लेता है तो आपको यहां पर T20 विकेट पे बहुत ज़्यादा पॉइंट मिलते हैं हाला कि T20 में economy rate जो है सभी के हाई होते हैं लेकिन विकेट में भी यहां पर अच्छा पॉइंट मिल जाता है और captain जो है यहां पर बहुत ज़्यादा important होता है मैंने दो तीन मैच आसा है स्रिपर स्रिप captain की वज़े से मैंने यहां पर मैच जीता था तो मैं आपको यहीं सजेस्ट करूंगा इस मॉन लीक के लिए आपको captain और captain जो है यहां पर आपको बहुत ही बॉइसली जो समझ के चूस करना होगा और आपको फिर से मैं आपको बता रहा हूं यहां पर कोई Maxwell बटलार जैसे बल्लेबास यहार्दिक पंडिया जैसे बल्लेबास को आप यहां पर captain करेंगे तो आपको विडियो अच्छा लगा हूँ और सारे application की जो मैंने आपको बात बताई है वह आपको सजेस्ट कर रही अच्छी लगी होगी अगर आप कौन ते application केलते हो आप मुझे नीचे comment करके जरूर बताना अगर आ बाई मिलते हैं अगले वीडियो में